अस्सलाम वालेकुम students and welcome to the next topic of Civics. आज का हमारा टॉपिक है Confederation, जिसको उर्दू में हम नीम वफाक कहते हैं। वफाकी तर्ज़ हुकूमत हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं कि ऐसा तर्ज़ हुकूमत जिसमें आइन के तहत इख्तियारात की तकसीम की जाती है और हुकूमती इख्तियारात तकसीम होते हैं। मरकज़ी और सूबाई हुकूमतें अलग अलग कायम होती हैं। मरकज़ी हुकूमत को बरतरी या सुप्रमेसी हासिल होती है, लेकिन सूबे भी अपने अपने दायरा कार में काफ़ी हद तक ख़ुद मुख्तार होते हैं। इस निज़ाम को हम नीम, इस निज़ाम को हम वफाकी तर्ज़ हुकूमत या वफाक कहते हैं। नीम वफाक का कॉन्सेप्ट भी वफाक से मिलता जुलता है, लेकिन ये उससे बिल्कुल एक अलग कॉन्सेप्ट है। नीम वफाक का मतलब ऐसा तर्ज़ हुकूमत है जिसमें कुछ आज़ाद रियासतें, चंद आज़ाद रियासतें मिलकर एक नीम वफाक बनाती हैं। ये इत्तेहाद आर्जी होता है और ये इत्तेहाद किसी ख़ास सियासी मकसद को हासिल करने के लिए बनाया जाता है। इसमें शामिल तमाम रियासतें आज़ाद और ख़ुद मुख्तार होती हैं। जब हमने वफाकी तर्ज़ हुकूमत पढ़ा तो उसमें हमने ये पढ़ा था कि वफाक में एक रियासत होती है और हुकूमतें अलग अलग होती हैं, मरकज़ी और सूबाई हुकूमतें। लेकिन नीम वफाक में एक रियासत नहीं होती, बल्कि नीम वफाक में जितनी भी यूनिट्स उसके अंदर शामिल होते हैं वो सब के सब यूनिट या इकाइयाँ या सूबे नहीं होते, बल्कि वो आज़ाद रियासतें होती हैं। और जो भी नीम वफाक की मरकज़ी हुकूमत होती है वो उसके अंडर रहकर काम नहीं करती, बल्कि वो आज़ाद और ख़ुद मुख्तार हैसियत में काम करती हैं, आज़ाद और ख़ुद मुख्तार हैसियत को कायम रखती हैं। और जिस सियासी मकसद के लिए उन्होंने अपना इत्तेहाद कायम किया होता है वो सिर्फ़ उस सियासी मकसद के लिए इकट्ठे होती हैं। वो जब चाहें उससे अलग हो सकती हैं नीम वफाक से, और उस सियासी मकसद के इत्तेहाद के अलावा वो आपस में एक जो मरकज़ की कोई भी हुक्म मानने की पाबंद नहीं होती। वो जब चाहें इस नीम वफाक से, चाहे वो सियासी मकसद जिसके लिए वो इकट्ठे हुए हैं पूरा हुआ हो या ना हुआ हो, इससे अलग हो सकती हैं। तो इस तरह नीम वफाक हम कह सकते हैं कि आज़ाद और ख़ुद मुख्तार रियासतों का इत्तेहाद है जो किसी ख़ास सियासी मकसद के लिए कायम होती हैं। जब चाहें रियासतें इससे अलग हो सकती हैं, नीम वफाक से अलहदगी इख्तियार कर सकती हैं। वफाक और नीम वफाक, अब देखिए नाम से भी एक जैसे लगते हैं। इंग्लिश में इनको Federation Confederation कहते हैं, उर्दू में वफाक नीम वफाक दोनों एक जैसे ही लगते हैं, लेकिन इन दोनों में कुछ फ़र्क पाए जाते हैं जो कि मैं आपको ऑलरेडी बता चुकी हूँ कि वफाक एक रियासत होती है जबकि नीम वफाक कई रियासतों का इत्तेहाद होता है।
और आपकी बुक में ब्लंशली की डेफिनेशन भी दी हुई है कि नीम वफाक एक रियासत की बजाय कई रियासतों का इत्तेहाद है। ओपनहाइम की दी हुई है कि एक मुआहिदे के ज़रिए जब रियासतें इकट्ठे होती हैं और उनकी अपनी तंजीम होती है और उसमें जो रुकन होते हैं वो शहरी नहीं बल्कि रियासतें होती हैं। इस बात का मतलब ये है कि जिस तरह पाकिस्तान एक वफाक है तो मरकज़ी हुकूमत जब भी आ, कोई नया कानून लागू करती है या कोई भी आ, उस वो कोई भी ऐसा कोई नया आ, कोई एड्रेस करती है मरकज़ी हुकूमत तो उसका सब्जेक्ट उसके शहरी होते हैं। हमारा हम पूरे पाकिस्तान के शहरियों का डायरेक्ट ताल्लुक़ मरकज़ी हुकूमत से होता है। लेकिन अगर नीम वफाक हो तो उसमें जो भी रियासत नीम वफाक की मरकज़ी हुकूमत कोई कानून ज़ाब्ता कुछ भी बनाएगी तो उसका ताल्लुक़ आम शहरियों से नहीं होता, रियासत के जितनी भी उसके अंदर रियासतें शामिल होंगी उनके शहरियों से नहीं होता, बल्कि उनका ताल्लुक़ सिर्फ़ रियासतों से होता है। और रियासतों की जो हुकूमतें होती हैं वो नीम वफाकी हुकूमत के साथ डील करती हैं, वो उनके साथ मुआहिदात करती हैं, वही उनका सब्जेक्ट होती हैं। वफाक की मिसाल तो पाकिस्तान है, जैसे कि आपने देखा कि पाकिस्तान में एक मरकज़ी हुकूमत है, जितने हमारे प्रोविंसेस हैं उन सब प्रोविंसेस में हमारी सूबाई हुकूमतें हैं। इसी तरह वफाकी हुकूमत इंडिया में है, वफाकी हुकूमत अमेरिका में है। और नीम वफाक इस वक्त दुनिया में कहीं कायम नहीं है। स्विट्ज़रलैंड का जो कॉन्स्टिट्यूशन है, उन्होंने अपने कॉन्स्टिट्यूशन में और स्विट्ज़रलैंड की रियासत को Confederation कहा हुआ है, हालांकि वो किसी तौर पर भी Confederation नहीं है। अगर हम Civics की टर्मिनोलॉजी में देखें तो उसको हम Confederation नहीं कह सकते, लेकिन वो अपने आइन में उन्होंने उसको Confederation ऑफ स्विट्ज़रलैंड उसको कहते हैं। Confederation की मिसाल पहली और दूसरी जंग अज़ीम है, जब कई रियासतों ने मिलकर एक इत्तेहाद बनाया हुआ था और ये इत्तेहाद उनका था कि वो अपने जो उनके हरीफ थे उनके ख़िलाफ़, उनके जो दुश्मन कंट्रीज़ थे उनका भी इत्तेहाद बना हुआ था और वो उनके ख़िलाफ़ जंग लड़ते थे। तो उसमें किसी रियासत की अपनी कोई जो हैसियत है वो ख़त्म नहीं हुई और ना ख़त्म होती है। ऐसे ही है जैसे देखें पाकिस्तान और ईरान, तुर्की, सऊदी अरब, ये मिलके एक नीम वफाक बनाए और इस नीम वफाक का मतलब कोई भी सियासी इत्तेहाद हो कि हम इस मकसद के लिए बना रहे हैं, तो उससे पाकिस्तान की अपनी सोवरेनिटी पे या रियासत पे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, बाकी ममालिक के भी नहीं पड़ता। और वो जो उस सियासी मकसद को हासिल करने के बाद ऑटोमेटिकली या तो नीम वफाक ख़त्म हो जाता है या फिर ये होता है कि जब चाहे वो रियासतें उससे अलग हो सकती हैं। और इस वक्त दुनिया में नीम वफाक की एग्जैक्ट कोई भी ऐसी एग्जांपल नहीं है कि किसी जगह पर बना हो। नीम वफाक कुछ अरसे के लिए बनता है और जब वो मकसद हासिल होता है तो नीम वफाक ख़त्म हो जाता है।
वफाक और नीम वफाक में कुछ फ़र्क पाए जाते हैं, जो ऑलरेडी मैं आपको उसकी डेफिनेशन में बता भी चुकी हूँ, आपको I hope so कि समझ आ गया होगा। नीम वफाक में जो भी रियासतें शामिल होती हैं, वो आज़ाद और ख़ुद मुख्तार होती हैं। वो अपनी करेंसी अलग रखती हैं, उनका ख़ारजा उमूर अलग होते हैं, उनका दिफ़ा अलग होता है और उसके साथ साथ वो अपने इक़्तिदार आला से महरूम नहीं होती। इक़्तिदार आला से महरूमी का मतलब ये है कि वो अपने मुल्क में अपनी मर्ज़ी से कवानीन नाफिज़ करती हैं, अपनी मर्ज़ी से अपने मुल्क का निज़ाम चलाती हैं। नीम वफाक की जो भी मरकज़ी हुकूमत होगी, वो उसका कानून मानने की पाबंद नहीं होती और ना उनकी जो अपनी अलग इनफरादी हैसियत है, वो ख़त्म हो जाती है। लेकिन जब वफाक में कोई इलाका शामिल होता है, चाहे वो आज़ाद रियासत ही उसके अंदर क्यों ना शामिल हो जाए, अगर वो किसी वफाक में या कन्फेडरे या Federation में शामिल होती है तो उसकी अपनी आज़ाद हैसियत ख़त्म हो जाती है। जैसे अलास्का और हवाई 1948-49 में दो आज़ाद रियासतें थीं, ये अमेरिका के अंदर इन्होंने ख़ुद शमूलियत इख्तियार की, तो अमेरिका एक वफाक है। जब उन्होंने इसके वफाक में शमूलियत इख्तियार की तो उनकी आज़ाद हैसियत ख़त्म होगी और अब वो अमेरिका के एक यूनिट्स है, उसके वफाक के दो यूनिट या दो सूबों की हैसियत से अमेरिका के अंदर शामिल हैं। और आ, लेकिन जो नीम वफाक है उसमें शामिल होने वाली रियासतों की अपनी हैसियत ख़त्म नहीं होती। इसी तरह वफाक मुस्तकिल नौइयत का इत्तेहाद होता है। वफाक से अगर उसका कोई सूबा, कोई यूनिट उससे अलग होना चाहता है तो वफाकी हुकूमत ताकत के ज़रिए, फ़ौज के ज़रिए उसको साथ रख सकती है और उस ऐसी अलहदगी को बगावत कहा जाता है। लेकिन नीम वफाक से जब भी कोई रियासत अलग होना चाहती है तो वो बगावत नहीं होती है। जब चाहे उस वो एक सिर्फ मुआहिदा होता है जो किसी ख़ास सियासी मकसद के लिए होता है। जब चाहे वो उससे अलहदा हो सकती है और उस को वफाक, नीम वफाक से जब चाहे अलहदगी इख्तियार कर सकती है। इसी तरह वफाक में जो भी शामिल होते हैं, शहरी जितने भी होते हैं, वफाक का उनसे डायरेक्ट ताल्लुक़ होता है। हर वफाकी मुल्क अपने शहरियों की हिफाजत का ज़िम्मेदार होता है। इसी तरह वफाक में शामिल जो भी यूनिट्स हैं, अगर उनके दरमियान आपस में जंग छिड़ जाए तो उसको खाना जंगी कहते हैं। खाना जंगी यानी किसी रियासत के दो इलाकों का, दो यूनिट्स का आपस में लड़ना। और या जिस तरह आप देखें लीबिया के या मिस्र के हालात पिछले दिनों बहुत ख़राब थे, मुख्तलिफ़ इलाकों की आपस में जंग हो रही थी, तो इसको खाना जंगी कहते हैं। खाना यानी यानी खाना जंगी यानी अंदरून खाना, अंदरून मुल्क जंग। लेकिन अगर नीम वफाक में शामिल दो इलाकों की, दो रियासतों की आपस में जंग हो जाए तो इसको हम बैनुल अक़वामी जंग कहते हैं। ये खाना जंगी नहीं होती, इसको बैनुल अक़वामी कानून के मुताबिक ही डील किया जाता है और वो आज़ाद और ख़ुद मुख्तार रियासतों के दरमियान जंग होती है, उसको हम कभी भी खाना जंगी नहीं कहते। खाना जंगी में हर रियासत अपने तौर पर ख़ुद मुख्तार होती है, जैसे चाहे उस खाना जंगी को डील करे, लेकिन बैनुल अक़वामी जंग को बैनुल अक़वामी उसूलों के मुताबिक ही लिया जाता है। उसके रोकने के लिए कई ममालिक, अक़वाम मुत्तहिदा सब कोशिश करते हैं। तो ये फ़र्क होता है खाना जंगी में और बैनुल अक़वामी जंग में।
जब कोई वफाकी हुकूमत बनती है तो मरकज़ी हुकूमत का आइन होता है और वही पूरे मुल्क के अंदर राइज होता है। अगर कोई वफाकी रियासत जैसे कि अमेरिका अपने सूबों को या इलाकों को, यूनिट्स को अपना आइन बनाने की परमिशन भी देती है, तब भी मरकज़ी हुकूमत के आइन को सुपरमेसी हासिल होती है और पूरे मुल्क में जो कवानीन बनते हैं वो मरकज़ी आइन के तहत बनते हैं। जबकि नीम वफाक में जो वफाकी, नीम वफाक की मरकज़ी हुकूमत होती है, जिसको मुश्तरका हुकूमत कहते हैं, वो कवानीन नहीं बना सकती, वो रियासतों के लिए कानून नहीं बनाती, बल्कि वो सिर्फ़ रिकमेंडेशंस या तजावीज़ दे सकती है। नीम वफाक में शामिल रियासतों की मर्ज़ी होती है अपनी सवाबदीद पर वो चाहें तो उस कानून को अपनाएँ, चाहें तो ना अपनाएँ। वफाक में शामिल जितनी भी रियासतें हैं, बैनुल अक़वामी कानून की रू से उनको एक रियासत समझा जाता है और उनको रियासतें नहीं समझा जाता, उनको बल्कि इकाइयाँ या यूनिट समझा जाता है। जैसे कि अमेरिका पचास यूनिट्स का एक एक ही एक रियासत है, वैसे वो अपने यूनिट्स को रियासतें कहते हैं, लेकिन Civics की टर्मिनोलॉजी में उनको हम रियासत नहीं कह सकते क्योंकि उनके पास इक़्तिदार आला नहीं होता। तो वो तमाम पचास यूनिट्स पर मुश्तमिल एक वफाक, एक रियासत है अमेरिका की जितनी भी उसके अंदर स्टेट शामिल हैं। इसी तरह और बड़े ममालिक हैं जैसे कि कनाडा, जैसे रशिया, जैसे इंडिया, जैसे चाइना, ये सब एक एक रियासतें ही शुमार की जाती हैं। और इनकी जो यूनिट्स हैं वो किसी बैनुल अक़वामी तंज़ीम जैसे यूनाइटेड नेशन या अक़वाम मुत्तहिदा की रुकन नहीं बन सकती, वो किसी मुल्क से ख़ुद से मुआहिदा नहीं कर सकती, अपनी फ़ौज नहीं रख सकती और उनकी कोई आज़ाद हैसियत नहीं होती, बल्कि वो मरकज़ी हुकूमत के ताबे ही होती हैं। लेकिन नीम वफाक में शामिल जितनी भी रियासतें होती हैं उनको बैनुल अक़वामी कानून की रू से अलग अलग रियासतें समझा जाता है और वो किसी भी बैनुल अक़वामी तंज़ीम की रुकन बन सकती हैं। वफाक में जो भी रियासत होती है उसमें एक कोर्ट का होना, अदलिया का होना बहुत ज़रूरी होता है, जो कि आइन की हिफाज़त करती है और आइन के की हिफाज़त की ज़िम्मेदार होती है। और आइन के तहत जो वफाक में इख्तियारात की तक़सीम होती है मरकज़ और सूबों में, उसका फ़ैसला करती है। और अगर सूबों के दरमियान आपस में या मरकज़ और किसी सूबे में कोई इख्तिलाफ़ हो तो उसका फ़ैसला भी अदलिया ने करना होता है। जबकि नीम वफाक में कोई अदलिया नहीं होती और ना किसी अदलिया की ज़रूरत होती है। जहाँ पर भी इनके दरमियान नीम वफाक में शामिल कोई भी रियासत है उसमें इख्तिलाफ़ पैदा हो आराम से उससे अलग हो सकती है नीम वफाक से। वफाक में जितने भी अफराद शामिल होते हैं, जितने भी जो इकाइयाँ शामिल होती हैं, उसमें बसने वाले तमाम अफराद, इकाइयों का, यूनिट्स का मतलब सूबे है, सूबे, इकाइयाँ, यूनिट्स, उनको जो भी किसी रियासत में कहा जाता है, जितने भी वफाक के अंदर शामिल इलाके हैं वो सब के सब एक कौम होते हैं, चाहे वो कि, को, किसी कोई भी ज़ुबान बोलते हैं, उनका कोई भी कल्चर हो, जैसे कि पाकिस्तान में सिंधी, बलोची, कश्मीरी, पठान सब इस एक ही उस कौम के अफराद हैं, वो सब के सब उनकी नेशनैलिटी पाकिस्तानी ही है। लेकिन नीम वफाक में शामिल जो रियासतें होती हैं उनकी अपनी अपनी अलग कौमियत बरकरार रहती है। नीम वफाक में जिस तरह अगर नीम वफाक की एग्ज़ाम्पल मैंने पहले दी कि पाकिस्तान का, इंडिया का, बांग्लादेश, श्रीलंका, अगर इन ये ममालिक अपना कोई सियासी इत्तेहाद बनाएँ तो इनमें शामिल अफराद की अपनी अपनी नेशनैलिटी, अपनी अपनी कौमियत बरकरार रहेगी। तो ये है वफाक और नीम वफाक का फ़र्क, जो I hope so कि आपको समझ आ गया होगा।